अस्सलाम वालेकुम dear learners, potential entrepreneurs and entrepreneurs, welcome in the video. हम मार्केटिंग के जितने भी टॉपिक्स आपसे डिस्कस कर रहे हैं, बीइंग एन एंटरप्रेन्योर सभी टॉपिक्स आपके लिए ज़रूरी हैं। चाहे हम प्राइस की बात करें, चाहे हम Product और एक्सपीरियंस या Service जो आप बेच सकते हैं वो होती क्या है उसकी बात करें, चाहे हम प्रमोशन की बात करें, चाहे हम फिज़िकल एविडेंसेस की बात करें बिजनेस में, यानी जितने भी मार्केटिंग से रिलेटेड पीस हैं हम सब की बात करें, सभी बहुत अहम हैं। मगर आज का टॉपिक सबसे ज़्यादा अहम है उन एंटरप्रेन्योर्स के लिए जो अभी अपनी Product को डिज़ाइन कर रहे हैं, डेवलपमेंट स्टेज पर हैं, ख़ास तौर पे किसी इंक्यूबेशन सेंटर में बैठकर वो अपनी Product को या Service को डिज़ाइन कर रहे हैं। यही एजेंडा इस वीडियो का भी है कि हम बात करेंगे Product और Service Specifications की। एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप एक कंप्यूटर बाय करना चाहते हैं, लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो, एक कंप्यूटर बाय करना चाहते हैं और आप किसी शॉप पे गए हैं, तो शॉपकीपर आपको सबसे पहले क्या देगा? आपके हाथ में सबसे पहले Product स्पेसिफिकेशन ही आएगी। मिसाल के तौर पर अगर हमने कंप्यूटर बाय करना है तो हमारे हाथ में आएगा कि इस कंप्यूटर के अंदर जो इंटेल का प्रोसेसर है वो I three है, आई फाइव है, आई सेवन है, इसके अंदर हार्ड डिस्क की स्पेस कितनी है, इसके अंदर कितने जीबी की रैम लगी हुई है, इसकी स्क्रीन का साइज़ क्या है, स्टोरेज के अलावा मिसाल के तौर पे ये क्या ये टच स्क्रीन है या नहीं है, इसके अंदर जो है वो साउंड या वीजीए कार्ड लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ, इसके साइड के ऊपर यूएसबी की कितनी पोर्ट्स हैं, इसके ऊपर के साथ आप क्या अटैच कर सकते हैं, इसका जो कैमरा अंदर लगा हुआ है बिल्ट इन वो कितना मेगापिक्सल का है, एक लंबी चौड़ी लिस्ट आपके पास आ जाएगी। पर्पस क्या है? आप एक महंगी Product ख़रीद रहे हैं, आप जानना चाहते हैं कि बेसिकली इस Product की Specifications हैं क्या, in other words main characteristics हैं क्या। लाइकवाइज अगर आपके पास स्मार्टफोन है और आप अपना स्मार्टफोन परचेज़ करने के लिए जाते हैं और आपने परचेज़ कर भी लिया है, तो आप अपने मोबाइल फ़ोन की जब सेटिंग्स में जाते हैं तो वहाँ पर एक आपको टैब मिलता है अबाउट फ़ोन का। उसके अंदर भी आप देखें तो कंपनी ने मोबाइल का मॉडल क्या है, इसमें कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम रन हो रहा है, एंड्रॉयड का कौन सा वर्जन है, प्रोसेसर अगर ऑक्टा कोर है, इसकी रैम क्या है, इसके अंदर स्पेस क्या है, इसके अंदर कितने सिम कार्ड हो सकते हैं, यहाँ तक कि लीगल इंफॉर्मेशन, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको आपके फ़ोन के बारे में भी मिलती है। Just think about a customer. चले आप यूँ समझें कि आप एक कस्टमर हैं और आपने एक महंगी Product बाय करनी है, क्या इन तमाम Product Specifications को जाने बगैर आप Product बाय करेंगे?
The answer is simply no, आप कभी भी बाय नहीं करेंगे। आप जब भी कोई Product लेने के लिए जाते हैं, सबसे ज़्यादा मेन इंटरेस्ट किसी भी कस्टमर का होता है कि इसकी Product की Specifications हैं क्या। बीइंग एन एंटरप्रेन्योर आपने अपनी Product Specifications लिखनी है। इसलिए मैंने कहा था वो एंटरप्रेन्योर्स जो इंक्यूबेशन सेंटर्स में बैठे हैं, अपनी Product या अपनी Service डिज़ाइन कर रहे हैं, उनको ये लिखना पड़ेगा कि उसकी जो Product है उस Product की Specifications हैं क्या। अगर हम डेफिनेशन की बात करें, हम चले जाते हैं बिजनेस डिक्शनरी डॉट कॉम पे, बहुत अहम बड़ा मेजर सोर्स है जहाँ पर आपको बिजनेस की टर्म्स मिल जाती हैं। So business dictionary dot com product specification की क्या डेफिनेशन देता है? जैसे इसके written statement of an item's required characteristics documented in a manner that facilitates it procurement और प्रोडक्शन एंड एक्सेप्टेंस। यानी एक रिटन डॉक्यूमेंट, जिस तरह मोबाइल के अंदर मैंने आपको बताया था अबाउट फ़ोन में, या आपको मैंने बताया था कि आप शॉपकीपर के पास जाते हैं तो उसके पास या तो उसने खुद डिज़ाइन किया होता है या कंपनी ने उसको दिए होते हैं वो ब्रोशर्स जिसके ऊपर सारी स्पेसिफिकेशन लिखी होती है, या रिटर्न डॉक्यूमेंट जो आपको बताता है कि किसी भी Product के मेन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं क्या, ताकि आप उसका ऑर्डर प्लेस कर सकें। Product की जैसे शायद हमने आपसे पहले भी बात की हो, हमने कहा था Product दो तरह की हो सकती है, या आपकी कंज्यूमर Product होगी या आपकी बिजनेस या इंडस्ट्रियल Product होगी। हम बात कर लेते हैं, let us suppose consumer product में तो हमने लैपटॉप की एग्जांपल ले लेना कि आप इस तरह से अपनी Product, सो जितने एंटरप्रेन्योर्स इस वक्त इंक्यूबेशन सेंटर्स में बैठे हैं उनको चाहिए कि वो अपनी जो भी Product डेवलप कर रहे हैं, जो भी Service डेवलप कर रहे हैं, इस तरह से वो डॉक्यूमेंट करें कि उनकी Product के अंदर उसके मेन करेक्टरिस्टिक्स हैं क्या। हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल Product की, क्योंकि इंडस्ट्रियल Product में तो Product Specification और भी बहुत ज़्यादा अहम हो जाती है। Product Specification अगर हम बिजनेस इंडस्ट्रियल Product के हवाले से बात करें तो फिलिप कॉटलर डिफाइन करते हैं अपनी किताब में कि Product Specification है क्या, stage of the business buying process in which buying organization decides on and specifies the best technical product characteristics for a needed item. यानी आप सोचें कि आपने एक ऐसी Product डिज़ाइन की है जो आपने किसी इंडस्ट्री के अंदर बेचनी है, कोई मशीन आपने डेवलप की है, तो वो Product Specification है क्या, आपका वो पेज जिसमें सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, आप उस ऑर्गेनाइजेशंस को दें, वो ऑर्गेनाइजेशन उन डिटेल्स को पढ़े और पढ़ने के बाद फैसला कर सके उन टेक्निक उस टेक्निकल इंफॉर्मेशन के ऊपर कि उसने आपसे वो मशीन, वो Product बाय करनी है या वो Service बाय करनी है या नहीं करनी है। So again it is really very important. Again आ जाते हैं अपनी इंडस्ट्रियल Product की तरफ।
Product Specification आपको कहाँ जाके हेल्प करेगी? अब ये वो एंटरप्रेन्योर्स ख़ास तौर पे जो इस वक्त ऑलरेडी डील कर रहे हैं, डॉक्यूमेंटेशन हमेशा आपके प्रोसेस को आसान, आपके बाइंग प्रोसेस को आसान कर देती है। हम बहुत स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं उन उस, उस बाइंग प्रोसेस में जो बिजनेस टू बिजनेस हो रहा होता है। सो अगेन अगर आपके पास एक रिटर्न Product Specification है तो आप क्या काम करते हैं? uh, आप स्ट्रेट रीबाय uh, भी कर सकते हैं, यानी आपने एक स्पेसिफिकेशन बनाई हुई है, आपने कंपनी को दी, कंपनी क्या करती है इन अ सिचुएशन जिसमें बायर जो है उसका एक रूटीन है कि वो आपसे इस तरह की मशीन या इस तरह का कोई केमिकल या इस तरह की कोई भी चीज़ जो है वो आपसे ख़रीदता है और उसकी Specifications में कोई चेंज नहीं होता, तो आप वही स्पेसिफिकेशन भिजवाते हैं, वहीं से अप्रूव होकर आ जाती है और आप बार बार वही उसी उन्हीं Specifications के साथ किसी बिजनेस को अपनी चीज़ बेच रहे हैं। It's called straight rebuy. अच्छा, अगेन दूसरी बात ये आ जाती है, मिसाल के तौर पर कोई ऐसी सिचुएशन है कि जिसमें आपने Specifications को चेंज करना है। मिसाल के तौर पर अगर मेरा एक बिज़नेस है और उस बिज़नेस के अंदर मुझे आपसे पंद्रह, बीस या पच्चीस कंप्यूटर्स चाहिए और उन कंप्यूटर्स के अंदर आ, मुझे कुछ Specifications को चेंज करना है। मिसाल के तौर पर अगर कोर आई फाइव था तो मुझे आई सेवन चाहिए, अगर इसकी जो स्टोरेज थी वो फाइव हंड्रेड जी बी की है तो मुझे वन टेराबाइट की चाहिए, या इसके अंदर प्रोसेसर अगर लेट सपोज आठ जी बी रैम का लगा हुआ है तो मुझे सिक्सटीन जी बी रैम चाहिए। अब नंबर एक, मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है, मैंने उसके अंदर जो आपने मुझे Product Specifications बेची हैं, दी हैं, मैंने उसको मॉडिफाई किया और आपको वापस भेज दिया कि अब मुझे Product इन Specifications के साथ चाहिए। इस तरह के जो डीलिंग्स हो रही होती हैं बिजनेस टू बिजनेस, उसको हम कहते हैं मॉडिफाइड रीबाय। सो अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, आपने अपनी Product Specifications लिखी हुई हैं, तो आप याद रखिए कि जब आप बिजनेस टू बिजनेस में डील कर रहे होंगे, बाज़ औक़ात कंज्यूमर भी आपसे मॉडिफाई करवा रहा होता है स्पेक्स, तो वो आप उसको हम कहते हैं ये मॉडिफाइड रीबाय है। रीबाय का मतलब ये है कि एक दफ़ा आप चीज़ बेच चुके हैं, अब आप दोबारा बेच रहे हैं। अगेन बाइंग सिचुएशंस में आ जाते हैं। बाइंग सिचुएशंस में ऐसा भी हो सकता है कि कस्टमर आपके पास पहली बार ही आया है और वो आपसे पहली बार ही चीज़ ख़रीद रहा है, तो आपने उसको स्पेसिफिकेशन दी, कुछ उसने अपनी Specifications बताई और अगर वो दोनों मैच करेंगी तो आपने उसको चीज़ बेच दी। अगेन कॉन्फिडेंस ख़रीदने का कहाँ से आ रहा है, कस्टमर को आप कैसे कन्विंस कर रहे हैं? Because आपके हाथ में एक रिटर्न डॉक्यूमेंट है Product Specifications का। ऐसा नहीं है कि आप बिठा के घंटों घंटों अपने कस्टमर को, ख़ास तौर पर अगर आप इंडस्ट्री में जाके अपनी कोई Service या Product बेच रहे हैं तो घंटों घंटों उनको समझा रहे हैं कि आपकी Product बेसिकली है क्या। तो it's always better कि आपके पास एक रिटर्न डॉक्यूमेंट हो। अ, एक और जिसे कहते हैं हम, जिसको हम कहते हैं कि ये सिस्टम सेलिंग है या जिसको हम सोल्यूशन सेलिंग कहते हैं, कि आपकी जो Product होती है, मिसाल के तौर पर आप कहते हैं कि ये लैपटॉप है, इसकी ये स्पेसिफिकेशन है, उसके अलावा इसे कोई इशू हो जाएगा तो हम टू इयर्स की गारंटी भी देते हैं, उस गारंटी के अंदर ये ये डिटेल्स भी होंगी। या अगर आपने अक्सर देखा होगा, आपने मिसाल के तौर पे एक शॉप ओपन की है और आपने एक एसी यूनिट लिया है, तो वो एसी यूनिट में कहते हैं आप बाय भी करें, फिर हम घर में जाके आपको इंस्टॉल भी कर देंगे, इंस्टॉलेशन के बाद भी कोई इशू हो तो हम इसकी Service भी आपको प्रोवाइड कर देंगे। आप सिर्फ एक चीज़ नहीं बेच रहे, एक Product नहीं बेच रहे, एक पूरा सोल्यूशन बेच रहे हैं। सो अगेन इसको हम कहते हैं सिस्टम सेलिंग या सोल्यूशन सेलिंग, जिसमें आप पूरा का पूरा पैकेज बेच रहे होते हैं। Coming back to the point again and again, product specification, जब भी आप किसी बिजनेस कंपटीशन में भी जाएंगे तो सबसे पहले आपको यही कहेंगे आप Product डिफाइन करें, ख़ास तौर पर इसके मेन करेक्टरिस्टिक्स डिफाइन करें, तो आप अपनी Product Specifications बता रहे होंगे। Product स्पेसिफिकेशन आपको सिर्फ ऐसा नहीं है कि कस्टमर या किसी इंडस्ट्रियल जिसे कहते हैं गुड्स बेचने के लिए आपको हेल्पफुल होगा। अगर आपके पास Product स्पेसिफिकेशन लिखी हुई है, आपने Product इतनी डिज़ाइन की हुई है, तो आप Product या तो बेचते रहें, या अगर आपने उसको इम्प्रूव करना है तो आपको वो और हेल्प कर सकती है। आप अपनी Product को अगर रीडिज़ाइन कर रहे हैं तो आपके इंजीनियर्स या जो आपके डेवलपर्स हैं या जिसकी भी आप हेल्प ले रहे हैं, या अगर आप खुद भी कर रहे हैं तो आपको इसमें काफ़ी हेल्प मिलेगी। आप इसको रीडिज़ाइन करना चाहें, आप एक स्टैंडर्डाइज Product बनाना चाहें, या आपने ये जो Product बनाई है उस Product को आप कोशिश कर रहे हैं कि वो कम कॉस्ट के ऊपर प्रोड्यूस कर सकें, इन तमाम चीज़ों के लिए भी अगर आप मिसाल के तौर पे किसी की सर्विसेज लेना चाह रहे हैं तो वो सबसे पहले आपसे क्या कहेगा, अच्छा आपको क्या चाहिए, तो आप सबसे पहले उसके सामने अपनी Product स्पेसिफिकेशन रखते हैं कि मेरी ये वाली Product है, आप बताएं कि आप मुझे कितनी बजट के अंदर इसको मुझे प्रोड्यूस करके दे सकते हैं। So coming back to the point, product specification इंतहाई अहम है, इसका डॉक्यूमेंटेड होना इंतहाई अहम है। आप Product रीडिज़ाइन कर रहे हैं, आप कॉस्ट कम करना चाह रहे हैं, आप इंडस्ट्रियल गुड्स में ख़ास तौर पर आप किसी को ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं, उसने आपसे एक दफ़ा ले लिया है, दोबारा हो सकता है वो आपको कहे कि आप अपनी स्पेसिफिकेशन Product की बेचें, भेजें, हम देखें कि कितनी इंप्रूवमेंट आई है कितनी नहीं आई। सारा का सारा मामला आपकी Product स्पेसिफिकेशन या Service Specification जितने अच्छे तरीके से आपने डिफाइन किया उस पर चल रहा होता है। So see you in the next video.